नमस्कार। आज का वीडियो उन सभी के लिए है जिन्हें Sleep Apnea की प्रॉब्लम है, जो खराटे लेते हैं, मुंह से सांस लेते हैं और इस वजह से कई बार रात को उनकी नींद खुल जाती है और वो वापस सो नहीं पाते। आज मैं आपको कुछ जीभ की एक्सरसाइज, मुंह की एक्सरसाइज और गले की एक्सरसाइज बताऊंगी और इसके साथ हम अपने साइनसेस को क्लियर करेंगे ताकि आप पूरी रात आराम से नाक से सांस ले सकें और बहुत सारी प्रॉब्लम से अपने आप को बचा सकें। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने साइनसेस को क्लियर करेंगे। उसके लिए आपको अपने जो नाक के पास वाला हिस्सा है, यहाँ पे दोनों फिंगर्स रख के इस तरह से सर्कुलर मोशन करते हुए अच्छे से मसाज देनी है। धीरे धीरे नहीं करना है, अच्छे से मालिश दें इस पार्ट को, थोड़ा ऊपर नीचे इस तरह से प्रेशर देते हुए एक दो मिनट तक ये मसाज दें। उसके बाद अपनी जो नकल्स हैं, ये वाले हिस्से को नाक के दोनों तरफ रखेंगे और बाहर की तरफ खींचना है। अच्छे से प्रेशर दें, इतना प्रेशर दें कि आपको थोड़ा सा दर्द भी महसूस हो। ये बहुत इफ़ेक्टिव है आपके साइनसेस को क्लियर करने के लिए। इस तरह से आप आधा से एक मिनट तक प्रेशर देंगे, आपको खुद महसूस होगा कि आपके साइनसेस क्लियर हो गए हैं, खुल गए हैं। उसके बाद आप ब्रीदिंग करेंगे अपनी नाक से, पहले लेफ्ट नॉस्ट्रल से, उसके बाद राइट नॉस्ट्रल से। आइए मेरे साथ करेंगे। पहले अपना राइट नॉस्ट्रल बंद कर लें, लेफ्ट से दस बार सांस लेना और छोड़ना। आंखें बंद करके कर सकते हैं। लंबे गहरे सांस लेना और छोड़ना। कोशिश करें सांस लेने में जितना टाइम लग रहा है उससे ज़्यादा टाइम सांस छोड़ने में लगे। दस बार लेफ्ट नॉस्ट्रल से सांस लेना है, ठीक इसी तरह से दस बार राइट नॉस्ट्रल से सांस लेना है। अब आप अपने लेफ्ट नॉस्ट्रल को बंद कर लें और राइट से दस बार सांस लेना और छोड़ना। सांस भरें, सांस छोड़ें, सांस भरें, सांस छोड़ें।
इस तरह से 10 बार लेफ्ट और राइट नॉस्ट्रिल से सांस लेना है। अब हम काम करेंगे अपनी जीभ पर। आप अपनी जीभ को अपने मुंह में सबसे नीचे की तरफ अच्छे से प्रेस करें, एकदम जैसे आप अपने नीचे वाले जॉ को धक्का दे रहे हो जीभ से, इस तरह से आप जीभ से अच्छे से धक्का देंगे, मुंह बंद रखेंगे और नाक से सांस लेंगे। करेंगे एक बार। जीभ को नीचे वाले तालू पर लगा लें, अच्छे से प्रेस करें और नाक से सांस लें और छोड़ें। करेंगे, सांस लेना और छोड़ना। जीभ को होल्ड करेंगे। One two three four five and relax. एक और बार करेंगे। जीभ को अच्छे से प्रेस करें नीचे की तरफ, मुंह बंद रहेगा, नाक से सांस लेना और छोड़ना। करेंगे। One two three four five and relax. इस तरह से 5 बार ये अभ्यास आपको करना है। इसके बाद दूसरा अभ्यास कि आप अपनी जीभ को दांतों के बीच में लगा लेंगे इस तरह से, और फिर आपको ऐसे करना है जैसे आप किसी चीज़ को जब निगलते हैं, जब आप थूक निगलते हैं तो कैसे होता है गले में, देखिए कैसा मूवमेंट होता है। ये मूवमेंट देखा आपने गले में? ठीक यही मूवमेंट आपको जीभ को दांतों के बीच में दबा कर करना है। जीभ को यहाँ लगा लें और मूवमेंट करेंगे। आप मेरे गले की तरफ अगर ध्यान देंगे तो आपको महसूस होगा कि गले को बहुत अच्छी एक्सरसाइज मिल रही है। थोड़ा सा मुश्किल होता है ये, क्योंकि जब हमारा मुंह खुला होता है तो मुंह सूख जाता है और मुंह में लार बनना बंद हो जाती है, तो हम जो वो निगलने वाली प्रैक्टिस है वो आराम से नहीं कर पाते हैं। तो थोड़ा सा अभ्यास करेंगे तो आप सीख पाएंगे। तो इस अभ्यास को 8-10 बार आप प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद तीसरा अभ्यास आपको करना है जिसे हम बोलते हैं हाफ स्माइल। जिस तरह से आप आधा सा मुस्कुराते हैं वो आपको करना है लेफ्ट और राइट साइड में। करेंगे दूसरी तरफ।
हो सकता है चेहरा इस वक्त फनी लग रहा हो, उसकी चिंता ना करें, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ज़रूरी है। दूसरी तरफ करेंगे, चेंज, चेंज, अदर साइड। इस तरह से 10-10 बार आप दोनों तरफ इस अभ्यास को करेंगे। ये आपके आ, फेस को बहुत अच्छी एक्सरसाइज देगा, माउथ को स्पेशली। इसके बाद आप अपने जॉज को अच्छे से रिलैक्स करें, अच्छे से मालिश देंगे, गोल गोल घुमाते हुए, प्रेस करते हुए पूरे अपर एंड लोअर जॉ को अच्छे से मसाज देनी है। सर्कुलर मूवमेंट दे सकते हैं। जो दोनों जॉज के बीच वाली जगह है वहाँ पर, यहाँ नीचे कानों के नीचे वाला भाग, ये मसाज दें अच्छे से एक मिनट तक। इसके बाद अगला अभ्यास आप करेंगे, आपको अपनी जीभ को बाहर निकालना है और पूरा नीचे की तरफ ले जाना है। एक बार देख लेंगे तो आप समझ पाएंगे। जीभ को बाहर निकालना है इस तरह से, यानी मान लो आप ज़मीन को टच करने की कोशिश कर रहे हो, ऐसे आपको जीभ को करना है। इस वक्त आप नाक से सांस लेते रहेंगे और मैं काउंटिंग देती हूँ, शुरू करें आप। जीभ बाहर निकालें जितना बाहर खींच सकते हैं, होल्ड करें। One two three four five, relax. एक और बार करेंगे। जीभ को पूरा बाहर निकालें, ब्रीदिंग करते रहेंगे, जीभ को होल्ड करें। One two three four and five, relax. अब यही चीज़ जीभ को ऊपर की तरफ करना है, जैसे आप अपनी नाक को टच करने की कोशिश कर रहे हो। जीभ को बाहर निकालें और नाक को छूने की कोशिश करें, इस तरह से करेंगे आप। मैं काउंटिंग देती हूँ। One two three four five and relax. एक और बार करेंगे। जीभ बाहर निकालें, नाक को छूने की कोशिश करें, सांसें लेते रहना है नाक से। One two three four five and relax. अब आपको अपनी गर्दन को ऊपर करना है और जीभ को छत की तरफ करना है। कैसे? गर्दन ऊपर की और जीभ बाहर निकालें।
करेंगे आप एक बार, मैं काउंटिंग देती हूँ, पाँच काउंट तक जीभ को होल्ड करना है। करें, गर्दन ऊपर करें, जीभ बाहर निकालें। One two three four five, relax. वापस आ जाएंगे सामने। एक और बार करें, गर्दन ऊपर करें, जीभ बाहर निकालें, होल्ड करें। One two three four five and relax. ये तीनों अभ्यास आप पाँच पाँच बार करेंगे। जीभ को ऊपर करना, नीचे करना और छत की तरफ करना। इतना करते करते आपको खुद महसूस होगा कि आपके गले की, आपके माउथ की और जीभ की बहुत अच्छी एक्सरसाइज हो गई है। और इसके बाद आप करेंगे उज्जयी प्राणायाम। ये मैं पहले भी एक वीडियो में बता चुकी हूँ कि जब आप उज्जयी करते हैं तो इससे आपको Sleep Apnea में और स्पेशली उन लोगों को जिन्हें खर्राटे आते हैं उनको बहुत फ़ायदा मिलता है। साथ ही अगर Thyroid की प्रॉब्लम है तो उसमें भी बहुत रिलीफ मिलेगा। तो करेंगे, जब आप सांस भरेंगे तो गले से रगड़ खाते हुए आपकी सांस जाएगी। सांस छोड़ेंगे तब भी उसे गले पर महसूस करना है। ध्यान रखें, सांस लेना और छोड़ना नाक से ही होगा, सिर्फ आपको गले में महसूस करना है सांस को। थोड़ा सा ट्रिकी है, कैसे करते हैं, मान लीजिए अगर आप इस तरह से मुंह खोल कर सांस छोड़ें तो आपको महसूस होगा गले में सांस। इसी को आप मुंह बंद करके करें। इसी तरह से सांस लेना, अगर आप मुंह खोल कर करें, इसको मुंह बंद करके करके देखें, बस यही उज्जयी ब्रीदिंग है। आपको मुंह बंद करके इस तरह से सांस लेना है। दो तीन राउंड मेरे साथ प्रैक्टिस करें। हम इसके साथ आज बंद नहीं लगा रहे हैं, सिंपल ब्रीदिंग करेंगे। तो नाक से ही सांस लेना है, मुंह बंद रहेगा। शुरू करें, सांस भरें। इस तरह से कम से कम ग्यारह बार आप ये अभ्यास करें। आपको तुरंत महसूस होगा कि गले को बहुत अच्छा व्यायाम मिला है। ये सीधे-सीधे आपको खर्राटों से छुटकारा दिलाने में, Sleep Apnea में बहुत फ़ायदा देगा और अगर Thyroid है तो उसमें भी बहुत लाभकारी है। अगर हो सके तो उज्जयी प्राणायाम सुबह और शाम दो बार प्रैक्टिस करें।
तो ये अभ्यास करें, आपको इतना फ़ायदा महसूस होगा। पहले दिन से आपको अपनी नींद में और जो Sleep Apnea की प्रॉब्लम है, खर्राटों की प्रॉब्लम है, उसमें बहुत सुधार महसूस होगा। आपकी नींद की क्वालिटी दिन पर दिन सुधरती जाएगी और जो रात को बे टाइम आपकी नींद खुल जाती है उसमें भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो ये अभ्यास करें और जो भी आपके एक्सपीरियंस हैं वो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और सबसे इम्पॉर्टेंट अपना ख्याल रखें। नमस्कार।